हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे, मैं आज surveying सब्जेक्ट से रिलेटेड COMPASS survey के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास मेरे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि ऐसे आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इंजीनियरिंग फील्ड से और भी अपडेट चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि आज का टॉपिक है फ्रेंड्स हमारा Meridian. जी हाँ फ्रेंड्स, Meridian की मैं बात करूँ तो हर बार एग्जामिनेशन लेवल में छह से सात नंबर या फिर पांच से चार नंबर के लिए पूछा जाता है। शॉर्ट क्वेश्चन में भी आता है, लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है। तो आप अगर इसे करके जाते हो तो आपके लिए बहुत ही फायदा है। तो फ्रेंड्स, क्या कहता है Meridian है, इसके डेफिनेशन के माध्यम से हम इसे आसानी पूर्वक समझ लें। तो फ्रेंड्स, क्या कहता है कि bearing of a line is always measured clockwise with respect to some reference line और direction, this reference line is called meridian. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि जब भी हम किसी भी लाइन का बेरिंग मेजरमेंट करते हैं तो हमेशा क्लॉकवाइज मेजरमेंट करते हैं। जी हाँ, सपोज that मान लेते हैं इस तरह से, मतलब जब भी हम लाइन का कभी मे, मे, मतलब बेरिंग मेजरमेंट करते हैं तो हमेशा क्लॉकवाइज मेजरमेंट करते हैं। और फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि with respect to some reference line और डायरेक्शन। जी हाँ, और किसी लाइन और किसी लाइन का हम रेफरेंस लेते हैं यानी सहारा लेते हैं तो फ्रेंड्स उसे क्या कहेंगे कि this reference line is called meridian, मतलब जिस लाइन का हमने सहारा लिया है उसी को कहेंगे Meridian. तो पहले मैं आपको फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस वीडियो पर नए हो तो बेरिंग आपको अच्छी तरह से मैं क्लियर कर दूं। फ्रेंड्स, बेरिंग किसे कहते हैं मैं आपको बता दूं। फ्रेंड्स, हमारा कुछ चार क्वाड्रेंट है, मैं आपको समझा दूं, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कोई भी एक ऑब्जेक्ट को मेजरमेंट किया और मैंने यहाँ पर उसका एंगल लिया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जब हम नॉर्थ के ही सापेक्ष में कोई एंगल मेजरमेंट करेंगे, जी हाँ, तो उसे कहेंगे हम बेरिंग। जी हाँ, उसे ही कहेंगे हम बेरिंग। तो फ्रेंड्स, तो यहीं पर वही कह रहा है कि फ्रेंड्स जब भी हम जब भी हम क्या कह रहा है कि bearing of a line is always measured clockwise with respect to some reference line. जी हाँ, और हम किसी रेफरेंस लाइन की मदद से जब हम किसी लाइन का मेजरमेंट करेंगे बेरिंग, तो फ्रेंड्स ये जो हमारा मेन लाइन होगा इसे हम कहेंगे Meridian. जी हाँ, ये नॉर्थ और साउथ लाइन जो रहेगी हमारी उसकी क्या बन जाएगी, Meridian. तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहा है, there are three types of meridian. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन प्रकार हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा पहला क्या आएगा, True meridian, सेकंड आएगा Magnetic meridian, थर्ड आएगा आर्बिट्री Meridian. जी हाँ, थर्ड हमारा आर्बिट्री Meridian. यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट लिखा है, क्या है फ्रेंड्स, आइए समझ लेते हैं कि the bearing of a line is the horizontal angle which its makes with a reference line meridian. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है कि जब भी हम कोई भी लाइन के रेफरेंस में, जी हाँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया आपको कि जिस लाइन के रेफरेंस में हम कोई भी एंगल लेते हैं तो हमेशा वह लाइन वह एंगल कौन सा होता है, हॉरिजॉन्टल एंगल होता है। तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं हम। तो चलिए फ्रेंड्स हम आगे देख लेते हैं आगे क्या कहता है। आगे फ्रेंड्स हमारा True meridian. जी हाँ, True meridian क्या कहता है फ्रेंड्स कि the true meridian through a point is the line in which a plane passing through that Point and the north and south poles intersects with the surface of the earth. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो, जो भी हमारी पृथ्वी सरफेस का, ये मैं आपको समझा दूं अच्छी तरह से, मतलब कि पृथ्वी सरफेस की मेन लाइन, जी हाँ ये हमारी पृथ्वी हो गई। आपको पता होगा पृथ्वी पर बहुत सारे देशांशित रेखाएं आई होती हैं, विषुववृत्त रेखाएं आती हैं। जी हाँ, कुछ इस तरह से रहती हैं, आपको पता हो तो कुछ ऐसी देशां-, देशांशित रेखा जिसे कहते हैं और विषुववृत्त रेखाएं, जी हाँ कुछ इस तरह से रहती हैं। तो फ्रेंड्स उसमें जो हमारी मेन, जी हाँ मेन एक्चुअल जो पृथ्वी का नॉर्थ एंड साउथ बताने वाली रेखा रहती है, यानी True meridian इसे कहते हैं। मतलब जो पृथ्वी की सरफेस से पास होती हो और फ्रेंड्स जो पृथ्वी की सेंटर में से गई हो तो उसे कहते हैं हम एक True meridian. जी हाँ, वो यहाँ पर बताया हुआ है। तो फ्रेंड्स इसके बाद आगे क्या आता है हमारा, जी हाँ फ्रेंड्स आगे क्या आता है कि it is also called geographical meridian. जी हाँ फ्रेंड्स हम जियोग्राफिकल Meridian के भी नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा आगे आता है Magnetic meridian. जी हाँ, Magnetic meridian क्या कहता है फ्रेंड्स, मैं आपको अच्छी तरह से क्लियर कर दूं कि हम जब सिक्स या फिर सेवन स्टैंडर्ड में थे तो हमें एक प्रैक्टिकल कराया गया था, जी हाँ चुंबकीय रेखा ज्ञात करने की, यानी Magnetic meridian ही याद करने की हमें एक प्रैक्टिकल सिखाई गई थी। तो क्या काम करते थे, हम एक चुंबकीय सुई यानी मैग्नेटिक नीडल लेते थे और उसे हवा में, जी हाँ हवा में हम आसानी पूर्वक वातावरण में घूम सके इस तरह फ्रीली एक धागे के से बांध करके स्टैंड के थ्रू लटका दिया करते थे। और फ्रेंड्स जब वह जिस डायरेक्शन में जाकर के रुकती थी, जी हाँ घूमती थी और जिस डायरेक्शन में जाकर के रुकती थी वही हमारा एक्चुअल Magnetic meridian कहलाता था। तो फ्रेंड्स यहीं पर यही लिखा है, मैं आपको पढ़ के बता दूं कि the direction inclined by a freely suspended and properly balanced magnetic needle free from local attractions is called the magnetic meridian. तो it is also known as magnetic north south line. जी हाँ फ्रेंड्स, हम इसे मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ लाइन भी कहते हैं। और फ्रेंड्स वही लिखा है कि हम फ्रीली छोड़ देते हैं और जहां पर जाकर के रुकती है उसे कहते हैं हम Magnetic meridian. तो फ्रेंड्स हम आगे चलते हैं। यहाँ पर मैं ड्राइंग के भी माध्यम से समझा दूं कि मैंने फ्रेंड्स जो आपको बताया था कि पृथ्वी की, जी हाँ सेंटर में से पास होने वाली लाइन, जी हाँ सेंटर में से पास होने वाली लाइन और सीधा पृथ्वी की सरफेस से मिलने वाली लाइन जो हमारा एक्चुअल पृथ्वी का नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन बताती हो उसे कहते हैं हम True meridian. जी हाँ मैंने यहाँ पर लिख रखा है इसी लाइन को True meridian. और फ्रेंड्स हमारा जो Magnetic meridian है वह हमारा कुछ इस तरह से, जब मैंने किसी भी सुई को स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ दिया तो अपनी जिस डायरेक्शन में रुकेगी उसे कहेंगे Magnetic meridian. और फ्रेंड्स आगे चलते हैं, आगे क्या आएगा फ्रेंड्स हमारा ट्रू बेरिंग। जी हाँ ट्रू बेरिंग से पहले आएगा हमारा आर्बिट्री Meridian. जी हाँ मैंने थोड़ा सा उल्टा लिख दिया है, इसके लिए माफी चाहूंगा। कोई नहीं फ्रेंड्स, मैं इसे ही बता देता हूँ पहले कि for small survey any convenient directions can be consider as a meridian which is known as arbitrary meridian. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या कह रहा है कि कोई भी स्मॉल एरिया कंसिडर करते हैं जिसे हम सर्वे करने के लिए, वहां से जो लाइन हमारी पासेस होती है तो उसे हम कहते हैं एक्चुअली में आर्बिट्री Meridian. तो फ्रेंड्स इसके बाद हमारा आगे आता है ट्रू बेरिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर ट्रू बेरिंग मैं आपको इस ड्राइंग के ही माध्यम से समझाना चाहूंगा कि फ्रेंड्स हमारा जो ट्रू लाइन जो है True meridian रहता है और True meridian के ही सापेक्ष में जो हम अपना कोई भी एक बेरिंग मतलब कोई भी एक एंगल लेते हैं, जी हाँ क्लॉकवाइज, तो उसे कहते हैं हम ट्रू बेरिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं छोटा सा एंगल, यह हमारे True Meridian के बीच से लेकर के बी लाइन जो हमने ली है इसके बीच में जो बन रहा है तो उसे हम कहते हैं ट्रू बेरिंग। और फ्रेंड्स इसके बाद आएगा हमारा मैग्नेटिक बेरिंग। तो मैग्नेटिक बेरिंग किसे कहेंगे फ्रेंड्स, जो हमारी मैग्नेटिक लाइन से, जी हाँ मैग्नेटिक लाइन से होकर जो हमारी लाइन पर टच होती हो, जी हाँ मतलब मैग्नेटिक लाइन को लेकर के मैं एंगल मेजरमेंट करूँ, कोई एक कोई एक एंगल मेजरमेंट करूं तो उसे कहूंगा मैं मैग्नेटिक बेरिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, आप और देख सकते हो। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से ये सारे बेरिंग और इसके बाद Meridian डिफाइन होते हैं। और इसके बाद आगे फ्रेंड्स हमारा चालू होगा एक्चुअल में बेरिंग किसे कहते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा। और इसके बाद डब्ल्यू सी बी बेरिंग क्या होता है फ्रेंड्स, और इसके बाद क्यूबिक बेरिंग क्या होता है, क्यूबी यानी आरबी बेरिंग, रिड्यूस बेरिंग किस तरह से होता है, क्या होता है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स आप नेक्स्ट वीडियो को जरूर अटेंड कीजिए। और आज का वीडियो आपने देखा इसके लिए thank you so much for watching my video. तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and good bye.